किस चीज़ ने इंस्पायर किया कि आप पॉलिटिक्स में आना चाहिए? ये जो आप चुनाव लड़ रही हैं, इसमें pradeep sharma जी का क्या रोल है? अगर आपसे पूछें कि आपका पसंदीदा नेता या पसंदीदा पार्टी कौन सी रही? प्रदीप सर एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट होते थे, वो जो आपका जो जीवन था, वो सफ़र, उसको आप किस तरह से देखती? ये जो आपकी जो फाउंडेशन है, इसका विजन अब आगे क्या है? महाराष्ट्र में चुनाव की तैयारियाँ सभी पार्टियों ने शुरू कर दी हैं। जिन कैंडिडेट्स को टिकट मिल चुका है उन्होंने भी कर दी और जो टिकट का वेट कर रहे हैं उन्होंने भी चुनाव की तैयारियाँ कर दी। हमारे साथ मौजूद हैं स्वीकृति शर्मा जी, स्वागत है आपका, नमस्कार। अ, कैसी तैयारी चल रही है, सबसे पहले आप ये बताइए।
जोर से चल रही है, बिल्कुल सब तैयार हैं हम लोग इलेक्शन लड़ने के लिए।
तो कौन से क्षेत्र से आप लड़ रही हैं, थोड़ा सा अगर उसके बारे में हमारे दर्शकों को बताएँ।
जी, अंधेरी ईस्ट से हम लोग तैयारी कर रहे हैं। कई सालों से हम यहाँ पे समाजकरण में और प्रदीप सर कर रहे थे, तो अच्छी खासी टीम है, सब मिल करके हम लोग तैयारी कर रहे हैं।
तो अभी इन्होंने प्रदीप सर का जिक्र किया, तो जो लोग नहीं जानते उनके लिए इंट्रोडक्शन एक छोटा सा दे दें। pradeep sharma जो जिन्हों जो जाने जाते हैं एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के नाम से मुंबई में, एक ज़माने में लोग खौफ खाते थे, अपराध की जगत के लोग ख़ास तौर से, उन pradeep sharma की ये धर्मपत्नी है स्वीकृति जी। स्वीकृति जी, पॉलिटिक्स में आगे बढ़ने से पहले आपसे बताएँगे, ये जो आप चुनाव लड़ रही हैं इसमें pradeep sharma जी का क्या रोल है, किस तरह उनकी भूमिका है?
आ, क्योंकि पहले भी आ, सर जो है चुनाव लड़ चुके हैं नाला सोपारा से, आप सभी को पता है, तो उनके बगैर तो ये मुमकिन नहीं है। उनकी टीम और उनका उनकी तो ज़रूरत है बिल्कुल, तो पूरी तैयारी है।
पिछले आठ दस सालों से आप समाज सेवा में लगी हैं, उससे पहले तो एक हाउस वाइफ थी, अब समाज सेवा में लगी हैं। किस चीज़ ने आपको प्रेरणा दिया कि यार समाज सेवा में लगना चाहिए अब?
जैसा कि आ, मैं एक एयरफोर्स बैकग्राउंड से हूँ, पिताजी हमारे रिटायर्ड डिफेंस पर्सनल रहे हैं, तो 1965 और 71 वॉर जैसे समझिए उन्होंने, उसमें वो कार्यरत थे। तो समाज सेवा, जैसे उन्होंने देश सेवा की है, प्रदीप सर ने भी जैसे पुलिस फोर्स में रह करके समाज को भी का काफ़ी कुछ जो है तकलीफ़ों को दूर किया है। तो प्रेरणा तो पिता से भी और पति से भी मिली है, तो इसीलिए इस कार्य में जैसे हमको रुचि भी है और अच्छा भी लगता है, उन्हीं से सीखा है।
तो कोरोना के समय में आपने बहुत सारे काम किए हैं, लोगों की बहुत सेवाएँ की हैं, थोड़ा सा उसके बारे में बताइए, कोरोना के समय में किस तरह स्थिति थी और आप किस तरह से बेखौफ निडर होकर लोगों के बीच में जा रही थी?
जब कोविड आया तो सभी जैसे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो, तो लोगों की जैसे नौकरियाँ छूट रही थी, लोग बेरोजगार हो रहे थे, गाँव की तरफ पलायन कर रहे थे, तो हम जैसे मिल करके हमने सब मिल के, जैसे पूरी टीम ने, हमारे दोस्तों ने मिल के, प्रदीप सर ने, पूरी टीम ने मिल कर के राशन वितरण किया। और मास्क बनाने का एक सबसे बड़ा हम लोगों को अपॉर्चुनिटी मिली, तो हमने घर घर उनको रोज़गार दिया कि कम से कम महिला दिन में कम से कम जैसे 200 से 500 कमाती थी और उनका घर का खर्चा उठा रही थी, तो वो रोज़गार दिया। फिर जो बच्चे बेरोज़गार थे उनको भी काम पे लगाया। तो राशन से लेकर के उनकी जो भी बेसिक नीड्स है, चाहे मेडिकल हैं, जो भी है, जैसे हम समाज सेवा में इतने सालों से हम संलग्न हैं, तो वो चीज़ें हम कोविड में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाई।
समाज सेवा के बाद पॉलिटिक्स का रुख किया आपने, आ, किस चीज़ ने इंस्पायर किया कि आप पॉलिटिक्स में आना चाहिए?
जैसा कि आप भी जानते हैं कि समाज सेवा में हम सालों से लगे हैं, लगे हुए हैं, तो एक समाजकरण तो सभी करते हैं, फिर राजकरण करते हैं, तो अब हमको एक बड़ा प्लेटफॉर्म मिला है इस, इसमें ये अपॉर्चुनिटी मिली कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम पहुँच सकें समाज सेवा के लिए।
शिवसेना आपने ज्वाइन किया, प्रदीप सर ने भी ज्वाइन किया, तो प्रदीप सर की वजह से आपने शिवसेना में ज्वाइन किया या <laughs> आपकी वजह से उन्होंने शिवसेना ज्वाइन किया?
नहीं नहीं, प्रदीप सर की वजह से ही शिवसेना ज्वाइन की है। और सबसे बड़ी बात है कि जो माननीय मुख्यमंत्री जो दो साल से अब अपनी जैसे सीट पे हैं, उन्होंने जो एक डेवलपमेंट जो बोलते हैं ना आगे बढ़ाया है, वो चाहे मेट्रो हो, चाहे रोड्स हो, चाहे वो फ्लाईओवर्स हों, या बहुत सारी जो बेसिक नेसेसिटीज़ भी हैं उसमें आपका मेडिकल सेवा भी है, सब कुछ है, तो हर तबके तक वो पहुँचे हैं। और अभी रिसेंटली उन्होंने एक लाड़की बहन योजना शुरू की है, जो मुझे नहीं लगता किसी आज तक इतिहास में महाराष्ट्र में किसी भी मुख्यमंत्री ने लाड़की बहन योजना जो छोटी तबकों की होती है, जो दस हज़ार पंद्रह हज़ार में काम चलाती हैं, कि उनको सपोर्ट किया। तो एक बहुत बड़ा एक हम देख रहे हैं कि वो मास के लीडर हैं, जन जन के वो लीडर हैं, तो वो एक कहीं ना कहीं दिल को छू गया और हमको अपॉर्चुनिटी मिली। हमको जब वो आमंत्रित किया तो हमने शिवसेना माननीय मुख्यमंत्री शिंदे सर के साथ में हमने ज्वाइन की।
आपका अपना एक होता ना विजन क्या है पॉलिटिक्स को लेकर या आगे भविष्य में क्या?
कि हम राजनीति में इसके लिए आए हैं कि जन जन तक पहुँच सकें। और दूसरी बात यह है कि जो योजनाएँ सरकार देती है वो लोगों तक नहीं पहुँचती है, और जो भी उनको जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं हम कोशिश करेंगे उन तक पहुँचाएँ, उनकी प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व कर सकें। तो राजनीति एक ऐसा मंच है कि उसमें आप लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्ट हो सकते हो और उनकी जो भी ख्वाहिशें हैं या उनकी ज़रूरतें हैं हम उनको पूरा कर सकें। कोई भी तकलीफ़ है, चाहे जैसे वो आपका ट्रैफिक प्रॉब्लम्स हो या बाकी लोगों को जैसे आपके सीवेज प्रॉब्लम्स हैं, पानी की प्रॉब्लम है छोटी जगह पे, तो वो चीज़ों को हम प्रोवाइड कर सकें, उन उनकी ये सॉल्व कर सकें सारी तकलीफ़ों को।
बचपन से या हमेशा से राजनीति आप देखती आई हैं, अभी भी देख ही रही हैं। हम कहें कि अगर आपसे पूछें कि आपका पसंदीदा नेता या पसंदीदा पार्टी कौन सी रही है, देखिए अभी आप शिवसेना में हैं तो अभी तो जाहिर है वो आपकी पसंदीदा पार्टी होगी, पसंदीदा नेता भी शिंदे साहब होंगे, लेकिन एक ओवर द इयर्स
ओवर द ईयर्स जैसे बीजेपी को दिल से ही जैसे पसंद किया है और मैं अटल बिहारी वाजपेयी को पर्सनली मैं फॉलो करती हूँ कि उनकी जो कुछ जो एक उनकी कार्यक्षमता थी या उनका जो तरीका था कि रूलिंग पार्टी में रहते हुए या अपोजिशन में भी रहते हुए उन्होंने सबको सम्मान से उन, सम्माननीय थे वो और सम्मान से सबके साथ बात किया करते थे, किसी के लिए नेगेटिव नहीं बोलते थे। तो उस चीज़ को मैं बहुत ज़्यादा फॉलो करती हूँ कि आप समाज के लिए क्या कर सकते हैं, कौन क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, उससे हमको कोई लेना देना नहीं है। आप क्या कर रहे हैं वो आप समाज को बताइए।
अब वापस चलते हैं अंधेरी, आपके क्षेत्र की तरफ, जहाँ से आप चुनाव लड़ना चाहती हैं, लड़ रही हैं, इच्छा है। यहाँ पे आपने वोट समीकरण, देखिए चुनाव में वोट समीकरण को देखा जाता है आमतौर पे, तो आपकी स्टडी क्या कहती है इस क्षेत्र की, कौन-कौन से मतदाता हैं जो आपके साथ आ सकते हैं?
जी, मुझे लगता है कि जैसे हम समाज सेवा में शुरू से संलग्न हैं तो हर जो भी कम्युनिटी है, चाहे वो आपकी मुस्लिम कम्युनिटी हो, चाहे वो उत्तर भारतीय हो, चाहे वो गुजराती हो, चाहे वो जैनी हो, ये हम विश्वास और दावे के साथ कह सकते हैं कि सब हमको सपोर्ट करेंगे।
शिंदे साहब ने जो बीच में जो बहुत सारी चीज़ें आई हैं, आई I mean mean, जैसे अब लाडली बहन योजना का आपने जिक्र किया, टोल नाका मुंबई में पाँच था उसको भी फ्री कर दिया है, आपको मदरसे के जो टीचर हुआ करते थे शिक्षक, उनकी सैलरी बढ़ा दी गई है। ये सारी जो योजनाएँ पिछले महीने दो महीने में जो आई हैं, उनका कितना बेनिफिट मिलेगा?
डेफिनेटली इसका बेनिफिट तो सभी को मिल रहा है, तो राजनेताओं को भी जैसे जो चेंजेस लाए हैं माननीय मुख्यमंत्री जी, तो सबको बेनिफिट मिलने ही वाला है उस चीज़ का। समाज को अगर अगर उसका बेनिफिट मिलता है तो समझिए कि हर नेता को भी उसका सपोर्ट मिलेगा, मिलता है।
सही कहा। थोड़ा सा फ्लैशबैक में चलते हैं। समाज सेवा में पिछले आठ दस साल से जुड़ी, उससे पहले आप एक गृहिणी थी, हाउस वाइफ। क्या उस दौर में एक कहते ना, जब प्रदीप सर एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट होते थे, वो जो आपका जो जीवन था, वो सफ़र, उसको आप किस तरह से देखती हैं?
आ, बहुत ही उतार चढ़ाव रहे कि जैसे कि मैंने बोला कि आप पुलिस फोर्स में रहते हुए भी उन्होंने बहुत जो एनकाउंटर हुए, जो कि समाज के लिए एक बहुत बड़ा एक उदाहरण है और मुझे लगता है पूरी दुनिया इस चीज़ को मानती है कि जब गैंग वॉर होते थे, सब कुछ होता था, तो ऊपर से इंस्ट्रक्शंस थे, तो वो जो काम किया तो उसके लिए तो गर्व गर्व होता है बहुत ज़्यादा और उनसे सीखा भी बहुत ज़्यादा। और ऐसा नहीं है कि समाज सेवा अभी शुरू की है, अपने स्तर पर घर में रह के भी कई बच्चों को जैसे एजुकेशन के लिए सपोर्ट किया, जो ब्राह्मण की बच्चियाँ होती थी जिनके पास ज़्यादा फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं होता था उनको सपोर्ट करना, या और भी कोई जैसे किसी की ज़रूरत होती थी तो हम लोग, प्रदीप सर तो अपने लेवल पे करते ही थे, आ, मैंने भी किया जैसे कि ये चीज़ तो मुझे लगता है मैंने बताया कि पति और पिता और पति दोनों से मिला है जैसे मुझे।
तो अब फुल फ्लेज वो भी पॉलिटिक्स में आ चुके हैं, समाज सेवा में हम कहें तालमेल अच्छा चल रहा है बिल्कुल।
बिल्कुल, जैसे हम राम मिलाए जोड़ी हैं। <laughs> बिल्कुल, तालमेल बहुत अच्छा है और सबसे बड़ी बात है कि हमारे साथ जितने भी पूरी हमारी टीम जुड़ी हुई है, बहुत ही, हाँ, इसका मैं सौभाग्य मानती हूँ कि बहुत ही अच्छी टीम है कि हम जो सब मिल करके काम कर रहे हैं।
अब बहुत कम वक्त बचा है चुनाव के में, तो लोगों से किस तरह से होता है ना घर घर तक जाना, जनसंपर्क, वो किस तरह से हो रहा है अभी?
जैसे तो आपको पता ही है कि दस साल से हमारा पीएस फाउंडेशन चल ही रहा है और मेडिकल की हम, हमारी दो एम्बुलेंसेस भी चल रही हैं और भी जो बड़ी बड़ी सरकारी योजनाएं जो मेडिकली हम उनको प्रोवाइड करते हैं, उससे हम ऑलरेडी हम बच्चों, उन लोगों से सबसे पूरे समाज में जगह जगह पे हम लोग उनसे जुड़े हुए हैं और दिल तक जुड़े हुए हैं उनसे। और जैसे आ, कि और भी कोई समस्या है जैसे किसी को भी, उसका सर सॉल्व करते हैं अपने स्तर पर, तो इसके लिए हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, ये हम लोग पहले से उनसे, उनके साथ दिल से जुड़े हुए हैं।
ये जो आपकी जो फाउंडेशन है, इसका विजन अब आगे क्या है, कहाँ तक?
ये जैसा है उससे आगे ही बढ़ेगा, ये हमारा वादा है। समाज में जो हम लोगों ने अभी जो राजनीति में जैसे मैंने कदम रखा है, मुझे लगता है कि सभी सपोर्ट करेंगे और जैसा पीएस फाउंडेशन पहले सपोर्टिव था और काम कर रहा था मिल करके हमारे साथ, वैसे ही वो परिवार आगे बढ़ता रहेगा और इसी तरह से हम समाज में सबकी सेवा करते रहेंगे।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने समय।
Thank you, thank you.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएँ और देखते रहें Shreshth Bharat.